जे हिंदोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साइट के बहुत ही महत्वपूर्ण चैनल को सब्सक्राइब करें तक आपके यहां पहुंचे जाधा से जाधा वीडियो को सेेर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना यह वीडियो आज का अपना यहां से फर्ष्ट कॉस्चन है कॉस्चन नमबर 36 से की पदमाबत किस भासा में लिखा गया है यह आपके लिए बताना है कॉस्चन नमबर 36 का अंसर क्या होगा पदमाबत किस भासा में लिखा गया है बताना है, ब्रेज, अबिदी, मेतली या ब्रांच है, तो question number 36 का आपका जो सही answer है, बहें आपका अबिदी, अबिदी आनि की विकल्प number आपका C, यहाँ पर right answer है, question number 37 आपसे यहाँ पर पूंचा क्या है, पदमाबत के अनुछेदों का नाम है, तो अनुछेदों का नाम क्य question है, और इसका जो सही answer है, बहें आपका यहाँ पर right answer विकल्प number C आनि की खंड, खंड नाम है इनका, तो विकल्प number C आपका यहाँ पर सही answer होगा, question number 38 क्या पूंचा गया है, तो question number 38 आपका यहाँ पर दिया गया है, देखिए ए है question number 38, कि पदमाबत में रतने सेन किसका प question number 38, सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अबस्ते करते जाएंगे यहाँ पर, question number 38, का सही answer आपका, जो रतने सेन है, यह पदमाबत में रतने सेन, यह किसके पृतिक है, तो आपका सही answer है, यह मन का पृतिक है, तो विकल्प number 1 आपका यहाँ पर सही answer है, पदमाबत में पदमनी पृतिक है! यह आपकी लिगे बताना है, question number 49 में, पदमाबत में जो पदमनी हैं, यह प्रतिक है, सादक का परमसत्ता की, सेयतन की पिरकृतिकी तो question number 49 का आपका यहाँ पर जो सही answer है 49 का बहे है आपका यहाँ पर right answer 49 का विकल्प number C यानिकी परमसत्ता की विकल्प number C आपका यहाँ पर सही answer है परमसत्ता की आपका right answer है यह आपका PGT में पूँचा गया है पदमाबत में पदमिनी जो पृतिक है यह परमसत्ता की है Q4 का आंसर बताना है, 4 विकल्ब भी आप कहां पर दिये गए हैं और 40 का जो सही आंसर है, भै बताना है तो बिलकुल सही आंसर है J.C. देखिए इन में से J.C. की किर्थी, अक्षाई किर्थी के आदार पर रची गई है तो बै कौन सी किर्थी है तो बै है आपकी पदमाबद, विकल्ब नंबर एक आपका सही आंसर है पदमाबद, PGT पर एक्षा 2015 में एक कॉस्चन पूँचा गया था आपका कॉस्चन नंबर 41 क्या पूँचा है, पदमाबद को समा सोक्ती किसने कहा है यहां पर देख लीजे, कॉस्चन नंबर 41 क्या पूँचा गया है तो यहां पर देख लीजे, कॉस्चन नंबर 42 ए है की चार उठाए लीन एक मूटी दीन अडाई प्रतिमी जूटी एह पंती किस ग्रंते से ली गई है Quesion No. 42 कांसर बताए पद्माबत आखिरी कलाम चंडायन या रामचरित मानस Quesion No. 42 कांसर बताना है यह पंती जो है किस ग्रंते से ली गई है तो आपके यहाँ पर सही आंसर होगा 2018 में LT grade में question पूंचा था और पदमाबत आपके यहाँ पर सही आंसर है पदमाबत से इपंती ली गई है question number 43 क्या पूंचा क्या है आपसे यहाँ पर कि निमने लिखित में से किस कभी ने सिर्फ अबदी भासा में ही रचिना की है देखे इन्हों ने जो है जो रचिना की है सिर्फ अबदी भासा में ही की है कभीर, तुलसी, सूरदास या जाईसी तो question number 43 का आंसर बताना है 43 का right answer आपके यहाँ पर क्या होगा तो आपके यहाँ पर 43 का सही आंसर है आपके डी आनि की जाईसी आपके यहाँ पर सही आंसर है जाईसी आपके यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी right answer होगा चित्रावली किसकी रचिना है चित्रावली देखे यह जो चित्रावली आपसे पूंशा है ये चित्रवली रचना किसकी है उस्मान या कासिम साहे सेख नभी या नूर मुहम्मद तो question number 44 का सही answer बताईए महत्तुपून question है और 44 का आपका जो सही answer है आपका यहाँ पर right answer 44 का विकल्प number 1 यानि की उस्मान बिल्कुल सही उस्मान आपका सही answer है उस्मान चित्रवली की रचना कार उस्माने और उन्होंने इसकी जो रचना की थी 1613 इस्वी में की थी और यह जो है गाजी पुर की नवासी थी कहां की नवासी थी गाजी पुर की कौन उस्मान question number 45 क्या पूंचा क्या है देखे question number 45 हिंदू मकपर पाउन राक्यों का जो बहुतो हिंदू भाक्यों एह उक्ती किस रचना और रचनाकार से संबंदित है देखे रचना और रचनाकार से संबंदित तो नूर मुहम्मद इंद्राबती या उस्मान चित्रवली नूर मुहम्मद अनुराग बांसरी कासिम साय हंस जवाहिर तो किस रचना और रचनाकार से संबंदित है आपकी उक्ती है तो question number 45 का आपका जो सही answer है भै है आपका right answer यहाँ पर विकल नूर मुहम्मद अनुराग बांसरी नूर मुहम्मद अनुराग बांसरी आपका यहाँ पर जो सी है भै right answer यहाँ पर होगा question number आपका यहाँ पर 45 क्या दिया गया है तो भै देख लेते हैं question number 46 देखे question number 46 आप से पूंचा है हिंदी भासाम रचना करने पर किस सूपी कभी को मुसल्मानों का उपालंब सुनने को मिला था तो भै कौन से सूपी कभी है जिनको हिंदी भासाम रचना करने पर इनको मुसल्मानों का उपालंब सुनने को मिला था जा इसी सेक नभी उस्मान या नूर मुहम्मद को तो Question No. 46 का answer बताना है महत्तपूर्ण question है यह आपके जो question है किसी ना किसी अक्जाम में जरूर पूंचे गए यह आपकी महत्तपूर्ण question है तो आपका यहाँ पर 46 का सही answer है विकल्प No. D आनि की नूर महमद नूर महमद आपका यहाँ पर सही answer है बिल्कुल सही नूर मुहम्मद आपका right answer यहाँ पर question number आपका 47 यहाँ पर पूंचा क्या है सूपी काव परंपरा का परंपरा एक ग्रंथ है इंद्रावती इसकी रचनाकार कौन है तो सूपी काव परंपरा का एक ग्रंथ है इंद्रावती और इसके जो मतलब रचनाकार है जाएसी है मंजने कासिमसा है नूर मुहम्मद है तो 47 आपका जो सही answer होगा बहिए क्या होगा 47 का right answer तो बिल्कुल सही 47 का आपका D right answer है नूर मुहम्मद आपका यहाँ पर सही answer है विकल्प नंबर D आपका right answer होगा D आपका right answer है अंगला question क्या पूँचा गया है तो यहाँ पर देखिए राम भक्ति काब से सम्मंदित यहाँ पर अंगला question पूँचा गया है आपसे कि सौमी अग्रदास किस धारा का बिधारा की कभी है तो question number है आपका फर्ष्ट है यहाँ पर राम भक्ति का बिधारा सम्मंदित मात्वण question पूँचा गया है सौमी अग्रदास किस का बिधारा की कभी है तो आपके यहाँ पर जो सही answer है question number है एक और इसका सही answer है क्या है right answer तो आपके यहाँ पर सही answer होगा विकल्प नंबर आपका C यानकी राम भक्ति का बिधारा राम भक्ति का बिधारा आपके यहाँ पर सही answer है विकल्प नंबर आपका C यहाँ पर right answer है 2015 में प्रवक्त परिक्षा में एक question आपका पूँचा गया था question number 2 पूँचा है गोस्वामी जी के पिता का नाम था तो यहाँ पर आपके लिए बताना है PGT में यह question आपका 2011 पूँचा गया कि गोस्वामी जी के पिता का नाम था गंगा राम या दियुता दीन या आत्मा राम या इनमेसी कोई नहीं तो question number 2 का आपका जो सही answer है वह आपका यहाँ पर question number 2 का विकल्प नंबर question number 3 पूँचा है मात्वपोन question है और इसका जो सही answer होगा question number 3 का भै है आपका यहाँ पर right answer गोद लिए होलसी फरे तुलसी सो सुत्त होई एह पनती है किसकी रहीम विकल्प नंबर आपका D यहाँ पर right answer question number 4 क्या पूँचा गया है question number 4 आपका यहाँ पर double हो गया है तो यहाँ पर आपका रहीम यहाँ पर सही answer है question number 5 क्यों बढ़ते है question number 5 आपसे यहाँ पर क्या पूँचा गया है तो देखे question number 5 आपका यह रहा question number 5 तुलसी की भक्ती का सुरूप क्या था दास्ते था बास्तले था सक्क या मात्र तो question नमबर पांच का अंसर बताना है मात्र पूर्ण question यहाँ पर पूंचे गया है आपसे चार विकल्ब भी आपके यहाँ पर दिये गए है 2011 में एक TGT में पूंचे गया question है तुलसी की भक्ति का स्वरूप जो था बहे था दास से कौन सा था दास से आपके यहाँ पर विकल्ब नमबर 1 यहाँ पर राइट आंसर है question number आपका यहाँ पर छो पूंचा है अभदी भासा के सर्वादेक लोगप्रीय महा का आप विकारना बताना है अभदी भासा के बताना है आपके लिए अभदी भासा के तो पदमाबत है, मिरगाबती है, मदुमालती, रामचरित मानस तो question number आपका यहाँ पर 6 जो है वै क्या हो का question number 6 का right answer यह question कई बार एक जाम में पूछा जा चुका question है अबधी भासा के सरवदे गलोगप्रिय महाकब्बे का नाम है बै है आपका रामचरित मानस कौन सा है रामचरित मानस विकल्प number D आपका right answer है देखिए अबधी भासा का लोगप्रिय महाका बै रामकता परादारत है जिसकी रचना कासी चित्रकूट एवद्धा नोही है यह आपके लिए और इसकी रचना तुलसी दास जी ने की है तो आपके लिए पता होगा कॉस्चन आपका यहाँ पर साथ क्या पूंचा है रामचरित मानस किस भासा में लिखी गई है राजस्थानी में आविदी में भोजपुरी में एब्रज भासा में कॉस्चन नमबर साथ है और साथ का राइट आफ़ आपका क्या होगा रामचरित मानस से जो है आपके लिए बताना है किस भासा में लिखी गई है तो बिल्कुल सही आफ़ है आपका यहाँ पर विकल नमबर सी राइट बहसा में लिखी गई है और उसमें साथ कंड हैं रामचरित मानस में कितने कंड हैं अगर पूँचर जाये तो इसमें साथ कंड हैं क्वाल कंड है जिंदकर सॅकर न्शो कांड है पुन्छा गया है और आट का सयह आंसर है आपका यहां पर नाम है क्या है राम्चरित्र बहंड- जो भासा है यह अब भी आपने यहां पर पड़ाता कि अब दीभासा है यह question double हो चुका है to विखल्प नमबर एक आपका यहां पर सही answer होगा यह आपका महत्तुपोंद question पूँचे गया, question है पिछली परक्षा में Question नमबर बारढ़ा आप से Question number 10 से अपने यहां पर Question number 10 पूँचा है गोश्वामी तुलसी दास ने रामचरित मानस की रचना किस संबत में किये देखे संबत में आपके लिए बताना है तो कि संबत में की थी गोश्वामी तुलसीदास जी ने रामचरित मानस की रचना चार विकल्प दिये गए हैं और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है कॉस्चे नमबर 10 का विकल्प नमबर एक राइट आंसर है संबत 1631 आपके यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नमबर एक राइट आंसर कॉस्चे नमबर आपके यहाँ पर 11 दिया है रामचरित मानस में कुल कितने कांड हैं चबिगा साथ कंड आपका रायट आन्सर है राम च Earn में आपर आपसे पूँचा है question number 13, रामचरित मानस में भी भत्ष रस का प्रियोग किन कांडों में मिलता है तो भै कांड बताना है, भै कौन से कांड है PGT में, ए 2015 में एक question पूंचे गया था तो इस रस का प्रियोग किन कांडों मिलता है तो question number 13 का सही answer आप बताईए भत्ष पुर्ण question है और इसका सही answer होगा 13 का अरंड कांड और लंका कांड आपके हैं पर सही answer है विकल्प number 1 आपके हैं पर सही answer होगा question number 14 क्या पूंचा क्या है कि इनमें से कौन सा महाकाब बे अबदी में लिखा गया है तो प्रियप्रबास, साकीत, रामचरित, मानस या रामचंदरिका question number 14 का सही answer है आपके हैं पर चाहे right answer इनमें से कौन सा महाकाब बे अबदी में लिखा गया है अबदी में प्रियप्रबास, रामचरित, मानस, साकीत या रामचंदरिका तो आपका यहाँ पर सभी answer है, यहाँ पर रामचरित मानस आपका यहाँ पर right answer होगा रामचरित मानस जो है अबदी में लिखा गया है और यह क्या है महाकाब्ब है बिल्कुल सभी, विकल्प नमबर आपका यहाँ पर C right answer है और आपका यहाँ पर जो question number 15 अब क्या पूंचा गया है भै देख लेते हैं यहाँ पर question number 15 आपका ए रहा की यहाँ पर देख लेते हैं यह आपका की अरत ना धरम ना काम रुची गती ना चहुँ निर्बान जनम जनम रती राम पद एह बर दानू ना आन राम चरित मानस में एह आकांचा निमलकित मेंसे किसकी है भरत सुग्रीव सबरी या हनुमान तो यह आकांचा है और किसकी है यह आकांचा राम चरित मानस में एह आकांचा निमलकित मेंसे किसकी है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नमबर एक भरत आपका यहां पर राइट आंसर होगा यह आपका जी आईची प्रवक्त परिक्षा 2015 में यह कौस्चन पूंचा गया था तो विकल्प नमबर एक आपका राइट आंसर यहां पर है अबिदी और ब्रेजवासा दोनों में रचना करने वाली कभी पूंचा है तो आपका यहां पर सही आंसर होगा तुलसी दास क्या है राइट आंसर तुलसी दास आपका यहां पर सही आंसर बिल्कुल सही अगदी और बिरजवासा दोनों में रचना करने वाली कभी गोस्वामी तुलसी दास है और इन्हें हिंदी का जातिय कभी कहा जात यह भी आपको याल रखना हिंदी का जाती कभी किसको कहा जाता है गोसवमी तुलसीदास जी को question आपका यहाँ पर 17 पूंचा गया है कि निमने लिकत में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है यहाँ पर 17 आपका यहाँ पर सही आंसर आपका यहाँ पर 18 पूंचा है इनमें से कौन सी रचना जो है तुलसी दास की नहीं यहाँ पर भी आप से पूँचा है तो बताईए रामचरित मानस गीता बली कवीता बली साकेत तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर यह आपका जो question है यह पूँचा गया question है कब पूँचा गया था है 2011 में तो क्या है इसका सही आंसर बल्कुल सही आपका यहाँ पर right answer विकलब number D साकेत आपका right answer है भक्तकाल की किस कभी को जातिये कभी कहा जाता है अब भी बताये था जातिये कभी जो कहा जाता है सूरदास, नावदास, तुलसीदास, नंददास तो 19 का आपका सही आंसर है जातिय कभी कहा जाता है किसको कहा जाता है तुलसीदास आपका यहाँ पर राइट आंसर है बिल्कुल सही तुलसीदास आपका सही आंसर पैराक के संदीपनी किसकी रचना है यह आपके लिए question number 20 में बताना है और 20 का आपका जो सही answer है वह comment में जल्ली से बता दिये तुलसीदास, सूरदास, कभीदास या नंददास question number 20 है महत्वण है और बेराक के संदीप नीकिस कभी की रचना है तो आपका सही answer है यहाँ पर बिकल्प number 1 क्यानिकी तुलसीदास आपका सही answer है तो इस परकार अपनी यहाँ पर बहुत ही मात्वण question complete हुए क्यांसा लगा यह वीडियो आप comment में जरूब बताएं अगर आप channel पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe करें वेल आइकन दबाएं all पर क्लिक करें ताकि all वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप कहां तक पहुंची जादा से जादा वीडियो को share करना है ताकि अनलोग भी वीडियो देख सकें और वीडियो को like करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्नवाज सभी के लिए जैन